जल्द रिलीज होगा Salman और Jacqueline का सॉन्ग तेरे बिना, भाईजान ने फैंस को दी जानकारी। अगर आप भी Bollywood के भाईजान के दीदार का इंतजार कर रहे हैं तो लीजिए, हो गया आपका इंतजार खत्म, क्योंकि Salman लेकर आ रहे हैं अपना नया सॉन्ग तेरे बिना। इस सॉन्ग में Salman के साथ Jacqueline होंगी। इस सॉन्ग को लॉकडाउन के नियमों का पालन करते हुए Salman के पनवेल वाले फार्म हाउस पर ही शूट किया गया है। Salman ने अपने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर किया जिसमें वो और Jacqueline गाने के बारे में बात करते हुए नजर आ रहे हैं। जल्द ही Salman और Jacqueline का सॉन्ग रिलीज होगा। क्या राजकुमार हिरानी की फिल्म को करने से शाहरुख खान ने किया इनकार? किंग खान काफी टाइम से फिल्मों से दूर हैं, लेकिन फैंस उनको बड़े पर्दे पर देखने का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। इसी बीच खबरें हैं कि शाहरुख को राजकुमार हिरानी ने अपनी अगली फिल्म के लिए अप्रोच किया है। हालांकि इस फिल्म में दो हीरो होंगे, शाहरुख के साथ साथ Salman भी। खबरें आ रही हैं कि शाहरुख दो हीरो वाली फिल्म करने को लेकर इच्छुक नहीं है। वैसे भी जब जब शाहरुख पर्दे पर आते हैं, अपने फैंस को कुछ खास और अच्छा देकर जाते हैं। अब देखना होगा किंग खान के दीदार किस फिल्म के जरिए होते हैं। धरती माँ की उलझन को समझाते हुए नजर आए आयुष्मान खुराना, वीडियो किया शेयर।
आज जब हम अपने अपने घरों में एक दूसरे का ख्याल रख रहे हैं,
आयुष्मान कितना अच्छा लिखते हैं, कितना अच्छा किसी भी हालात को बयां करते हैं, ये किसी से छिपा नहीं है।
मुझे ख्याल आ रहा है उस माँ का जो खाली
अब आयुष्मान ने धरती माँ के लिए कुछ लिखा है।
हर माँ की तरह ये भी ऐसी ही माँ जिसका दिल धड़कता तो है बच्चों की मोहब्बत से,
देश भर में हालातों को देखते हुए कैसे सड़कें सुनसान हैं, सब कुछ रुक गया है, भागती दौड़ती जिंदगी पर ब्रेक लग गया है।
मिलती थी शांति जिसे उनके शोर मचाने से,
इसी को आयुष्मान ने शब्दों में पिरोकर एक माँ का दुख बयां किया है।
खुशियों से चमकता था जिसका आंचल, चहकता जिसका।
आयुष्मान ने अपने इस वीडियो को इंस्टाग्राम पर शेयर किया। रणवीर सिंह ने बढ़ाया फैंस का हौसला, कहा ये वक्त भी गुजर जाएगा। देश भर में कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं, ऐसे में जरूरत है कि हम सब धैर्य बनाए रखें और लॉकडाउन के नियमों का पालन करें। Bollywood एक्टर रणवीर सिंह ने इंस्टाग्राम लाइव सेशन किया और अपने फैंस के साथ जुड़े। इस दौरान रणवीर ने हर किसी को हिम्मत दी और कहा कि ये वक्त भी गुजर जाएगा, लेकिन तब तक आप सभी सुरक्षित रहिए। इस लाइव चैट सेशन के दौरान रणवीर की बढ़ी हुई दाढ़ी वाले लुक ने सभी का ध्यान खींचा। विजय देवरकोंडा मना रहे हैं आज अपना 31वां बर्थडे। सोशल मीडिया पर मिल रही हैं ढेर सारी विशेस। शाहिद को कबीर सिंह वाले लुक के लिए इंस्पायर करने वाले और साउथ सुपरस्टार विजय देवरकोंडा आज अपना 31वां जन्मदिन मना रहे हैं। विजय देवरकोंडा की सुपरहिट फिल्म अर्जुन रेड्डी का हिंदी रीमेक ही शाहिद कपूर स्टारर कबीर सिंह है। अर्जुन रेड्डी के लिए विजय को फिल्मफेयर अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था। जल्द ही Bollywood में एंट्री कर सकते हैं सैफ के लाडले इब्राहिम, सारा अली खान ने दिया हिंट। सारा अली खान और उनके भाई इब्राहिम को सोशल मीडिया पर मस्ती करते हुए अक्सर देखा जाता है। दोनों भाई बहन की वीडियो ऑडियंस को काफी पसंद आती है और इसी बीच सारा ने इब्राहिम को लेकर कर दिया है खुलासा। सारा ने बताया कि इब्राहिम एक्टिंग को लेकर काफी पैशनेट है, उनको एक्टिंग का काफी शौक है। वैसे भी इब्राहिम की वीडियोस में उनकी जबरदस्त एक्टिंग का सबूत मिलता ही है। तो क्या बहन सारा की तरह इब्राहिम भी जल्द पकड़ेंगे Bollywood की राह? काजोल के साथ मस्ती करते हुए नजर आए पति अजय देवगन, फोटो शेयर कर लिखा फनी कैप्शन। अजय देवगन और काजोल पावर कपल्स में गिने जाते हैं। हाल ही में अजय ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पत्नी काजोल के साथ एक पुरानी फोटो शेयर की। इस फोटो को शेयर करते हुए अजय ने मजेदार कैप्शन लिखा, लॉकडाउन शुरू होने से लेकर अब तक ऐसा लग रहा है जैसे 22 साल हो गए हों। इस कैप्शन से उनका इशारा इस तरफ था कि शादी के बाद से ही वो लॉकडाउन में रह रहे हैं। अजय के इस मस्ती भरे पोस्ट को हर कोई पसंद कर रहा है। डिजिटल प्लेटफॉर्म का रुख करना चाहते हैं Bollywood के बाबा संजय दत्त, जाहिर की ख्वाहिश। इन दिनों हर किसी पर डिजिटल प्लेटफॉर्म का जादू छाया हुआ है। यही वजह है कि बड़े से बड़ा स्टार भी OTT platform पर रुख करना चाह रहा है। अब इसी लिस्ट में संजय दत्त का नाम भी शामिल हुआ है। संजय दत्त ने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर काम करने की इच्छा जाहिर की है, बशर्ते उन्हें कोई अच्छी स्क्रिप्ट मिले। बाबा को OTT platform पर देखना वाकई दिलचस्प होगा। दीपिका पादुकोण को आई को स्टार Irrfan की याद, शेयर किया पुराना वीडियो। दीपिका पादुकोण ने इरफान खान को याद किया और उनके साथ बैडमिंटन खेलते हुए एक वीडियो शेयर किया। आपको बता दें, दोनों सितारों ने एक साथ फिल्म पीकू में काम किया था। ये उसी दौरान का वीडियो है। दरअसल पीकू को रिलीज हुए 5 साल पूरे हुए हैं, लेकिन इस जश्न के मौके पर फिल्म के लीड एक्टर इरफान हमारे बीच नहीं है। दीपिका ने उनको इस मौके पर याद किया। 10 बहाने पर थिरकते हुए नजर आए टाइगर श्रॉफ, सोशल मीडिया पर छाया BTS video. हाल ही में टाइगर श्रॉफ की फिल्म बागी 3 रिलीज हुई थी। फिल्म के गाने 10 बहाने 2.0 को काफी पसंद किया गया था। इसी सॉन्ग पर थिरकते हुए टाइगर श्रॉफ का एक BTS video इन दिनों सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। ये वीडियो टाइगर के फैन पेज ने शेयर किया है।